आचार्य प्रवर, अखिल माधुर्य एक मूर्ति, अशेष रसिक चक्र चूड़ामणि अनन्य नृपति श्री स्वामी हरिदास जी महाराज, आपके प्राशिष्य श्री स्वामी बिहारन देव जी महाराज, आचार्य प्रवर, हम दासन को कृपा बरसाते हुए सिद्धांत पक्ष को दृढ़ कर रहे हैं। पूर्व प्रसंग में <clears throat> आपने श्रवण किया प्रेमी जनों, दुरत कहा लीप्यो भुस पर को, करुआ हो सुनिक से टोटी। सहज ब्रजभाषा के शब्द हैं, अटपटे शब्द हैं। महाराज बोले, कपट छिपता नहीं है, कपट नहीं छिपता है। भुस बिखरा हुआ हो उसके ऊपर लीपन कर दो, कुछ समय के बाद जल्दी से जल्दी वो लीपन हट जाती है और भुस निकल जाता है। <clears throat> करुआ वही माने जाएंगे जिसमें टोंटी निकली हुई होगी। ऐसे ही विशेष रसिक मान भाव होते हैं, उनमें कोई ऐसी विशेषता होती है जो सबको कृतार्थ और कल्याण करने का रास्ता उनके द्वारा खुलता रहता है, दर्शित हो रहा, होता रहता है। उनकी गरिमा महिमा कहीं न कहीं चमकती रहती है। बोलो बिहारी जी महाराज। आज के प्रसंग में प्रेमी जनों, महाराज श्री बोले, जाको गुरु भस के भुसे शिष्य तो तुरो खाय, नाज खा तुम मुँह मारी ये दो पशु प्राय। ये दो पशु प्राय भाव बिन भटक भई खरो, सन्मुख वह क्यों सकें डरे वर्णाश्रम के डर। कहे तु बिहारी दास मेंढ मींडे ही साको, रसिक अनन्य कहाय कहे न सभा जस जाको। महाराज श्री कहे हैं, बड़ी विचित्र बात, जाको गुरु भसके भुसे शिष्य तोतरो खाए।
जाको गुरु भुस खावे तो चेला तो फिर गांठे खावे वो। बोलो यार जी महाराज, चेला तो फिर भुसे छोड़ के गांठे पे लगे। और गुरु और चेला कोई नाजमाऊ लपकेंगे तो वो जो रखवारो ना वो लठ मारा है वो फिर। महाराज ने कैसी कैसी जो है बात बताई। जाको गुरु भसके भुसे शिष्य तोत खाए, नाज खात मुंह मारिए ए दो पशु प्राय। कहने का तात्पर्य, जो गुरु अनन्य भाव में नहीं रहते हैं, बात ये समझा रहे हैं, जो गुरु अनन्य भाव में नहीं रहते हैं, इष्ट की अनन्य शरणागति नहीं है और भटकते रहते हैं, जहां चले गए वैसे ही हो गए, जो कुछ मिला वही खा लिया, जहां वही वही गा लिया हैं, तो वो ऐसे गुरु हैं तो चेला तो फिर और भी ज्यादा भागदौड़ में दम भरेंगे, इधर उधर घूमा फिरी, केवल पेट पार पारना ही बाकी रहेगा। तो जाको गुरु भसके भुसे शिष्य तो उतरो खाए, सीधी सी बात है। नाज खात मुंह मारिए ये दो पशु, ये तो दोनों पशु के समान हैं। बोलो बिहारी जी महाराज, पशु वृत्ति मानो, वो चेला गुरु कहाँ है? चेला और गुरु तो संसार का कल्याण करने वाले होते हैं। उनकी प्रत्येक रीति से, प्रत्येक रहनी के द्वारा, प्रत्येक शब्द के द्वारा संसार का कल्याण होता है। स्वयं का तो कल्याण होता ही होता है, संसार का कल्याण छिपा होता है उनकी प्रत्येक रहनी में। किसी से एक शब्द कह दें, एक शब्द स्वीकार कर लिया, उसका निश्चित कल्याण हो जाता है। ऐसा देखा है हम, स्वीकार कर लिया, सनात हो गई। तो ऐसे गुरु और ऐसे चेला चाहिए। महाराज बोले, गुरु जो जो विपिन बसावे, गुरु के लक्षण बताए, जो वृंदावन जी के प्रति अगाध निष्ठा करा दें, स्वयं भी वास करते हैं और अपने शिष्य को भी ऐसा उपदेश दें कि वृंदावन से बढ़ के कोई कुछ नहीं। गुरु वही जो विपिन बसावे, गुरु वही जो, और संतों में सेवा में रुचि, वैष्णव सेवा में रुचि, संतों की सेवा में रुचि। गुरु वही जो विपिन बसावे, वही गुरु वही जो साधु सेवा में। ये लक्षण होंगे। गुरु वही जो हरि से मिलावे, तो हरि मिलने का रास्ता खुलता है। अगर ये दो लक्षण नहीं है तो हरि मिलने का रास्ता बहुत दूर है। बोलो बिहारी जी महाराज।
हरि तो अपने आप फिर मिल ही जाते हैं। संतों के चरणों में रति, प्रेम, भाव, निष्ठा, सेवा भाव और वृंदावन धाम के प्रति अखंड अनन्य स्वामी जी के चरणों में अनन्य निष्ठा, तो फिर अपने आप स्वामी जी बिहारी जी मिल जाएंगे। ये अगर धारणा है, ये नहीं है, बात खराब हो जाए। शिष्य के लक्षण क्या चाहिए? शिष्य वही जो आज्ञा पारे, गुरु के वचन हृदय में धारे, और गुरु बिन हरि को न निहारे। ऐसे श्री ललित किशोरी देव जी महाराज ने कहा, ऐसो शिष्य ऐसो गुरु होई, और प्रेम पदार्थ पावे सोई। उनको निश्चित ही इस जन्म में प्रेम पदार्थ प्राप्त होता है, ऐसे गुरु और शिष्य। महाराज बोले, ए दो पशु प्राय भाव बिन भटक भई खर। तो पशु वृत्ति हो गई, इष्ट की अनन्य शरणागति न भई और ये भटकाव हो गया, तो महाराज ने उनको पशु वृत्ति बताई। और ये दो पशु प्राय, ये गुरु और चेला दोनों के दोनों भटक भई खर, खर माने गधा, गधा सदृश हो जाते हैं। गधा का मतलब होता है बोझ ढोने का, और उसको कुछ मतलब नहीं है। जब वो मालिक कछु दे दे खावे नहीं, पूरे दिन भर बोझ ढोता रहता है। ऐसी बोझ कौन सा? नाना प्रकार की योनियों में, अधम योनियों में जो कर्म किया फिर उसका फल भोग रहे हैं, वो बोझ ही ढोना है। अनेक योनियों में जो है, अधम योनियों में जन्म लेना करना, वो सब जो है बोझा ही है। तो सन्मुख क्यों है सकें डरें वर्णाश्रम के डर। महाराज श्री बोले, ये हरि के सन्मुख नहीं हो पाते, इनको अनन्य शरणागति का सत्संग भी नहीं प्राप्त हुआ है, चाहे गुरु है चाहे चेला, इनके हृदय में विराजमान नहीं हुआ है, क्योंकि वो डरे वर्णाश्रम के डर, वर्णाश्रम के डर से डरते हैं, वर्णाश्रम को त्याग नहीं सकते हैं, इसलिए ये अनन्य हरि भक्ति नहीं कर सकते हैं। सन्मुख क्यों है सकें, तो ये सन्मुख नहीं हो पाते हरि के, वर्णाश्रम भरा हुआ रहता है इनके। डरे वर्णाश्रम के डर। कह तो बिहारी दास मेंढ मींडे ईसा को। जो वेद ने मेंढ बनाई है ना वर्णाश्रम आदि धर्मों के, उसको जिसने मैट के मेण मीण, उस मेण को मैट दिया है, मीण दिया है, तब साख बनेगी।
जायो भीरी भूरी भीड़ को, गुरुदेव बिहारी जी महाराज बोले, जायो भूरी भीड़ को कियो चाहे ऐण। जो भूरी भीड़ को वो है बच्चा है, भीड़ को बच्चा है, और वो ऐण करना चाहे तो ऐण अनन्य नहीं फबी जिन मिल मैटी मैण। जिन्होंने वेद के द्वारा प्रतिपादित मैण को मैट के, जो रसिक अनन्यों की वाणी का आश्रय लेके, श्री वृंदावन धाम के रसिक अनन्य जनों का संग का आश्रय लेके उस रीति को धारण किया है, वो ही मैण को मिटा पाते हैं, उनकी होड़ कोई दूसरा नहीं कर पाता। तो ऐण अनन्य, ऐण उन्हीं अनन्यों के लिए फबी है जिन मिल मैटी मैण, जिन्होंने मिलके एक वेद के द्वारा प्रतिपादित मैण को मैट दिया है। अपनी रास्ता रसिक अनन्यन को पथ न्यारो, रसिक अनन्यन को पथ बांको, जा पथ को पथ लेत महामुनि मूंदत नैन गहन इतना को, जा पथ को पछतात हैं वेद लहे नहीं भेद रहे जक जाको, सो पथ श्री हरिदास लहो रस रीत की प्रीत चलाए नशा। निशानन बाजत गाजत गोविंद, गोविंद स्वामी जी ने लिखा है ये, रसिक अनन्यन को पथ बांको। तो जो रसिक अनन्यों का जो पथ है बांका है, विलक्षण है, विचित्र है। बोलो स्वामी जी महाराज, अटपटा है, बड़ा टेढ़ा है, समझ में नहीं आता। कहे तो बिहारी दास मैण मीड़े ही साको, साक सनाकत विश्वास, मैण मीड़ने पे ही, मिटाने पे ही विश्वास होगा। अगर उस मैण कोई लीक लीक गाड़ी चले, लीक ही चले कपूत, और लीक छाण तीनों चले सायर सिंह सपूत। बड़े कहते हैं जो वेद ने मैण बनाई है, लीक बनाई है, उस लीक को नाक के हरिभक्त और रसिकजन ये उस मैण को नाक के चलते हैं। बोलो स्वामी जी महाराज। रसिक अनन्य कहा कहे न सभा जस जाको। महाराज श्री बोले, जागतिक मर्यादा, वेद प्रतिपादित मर्यादा, भक्ति रहित जो है, कर्मकांड मिश्रित है, वो जो भक्ति मय है वो सबने स्वीकार की, लेकिन जो भक्ति रहित है उसको हरि भक्तों ने स्वीकार नहीं किया है, उसको तो छोड़ दिया है। बोलो बिहारी जी।
वेद के कहे कर्म जो करत, छीन पुण्य फिर भू पर गिरत। ये वचन रसिक देव जी महाराज के हैं, लेकिन ये व्याख्या गीता जी के श्लोक की है। बोलो बिहारी जी महाराज, वेद के कहे कर्म जो करत, छीन पुण्य फिर भू पर गिरत। वेद के थापे हैं जे धर्म, तिनको त्याग रहे निष्कर्म। महावाणी जी कह रही हैं, वेद के थापे जो धर्म है उनको त्याग के निष्कर्म रहना चाहिए, हरि भक्ति लीन रहना चाहिए। महावाणी जी कह रही हैं। तो कहे तो बिहारी दास मैण मीड़े ही साको, रसिक अनन्य कहाय। जब रसिक अनन्य, रसिक अनन्य भाव हृदय में विराजमान होता है, सभा जिस जाको। रसिक अनन्यों की सभा सहस्री मंडल नित्य निकुंज वृंदावन धाम की जो नित्य निकुंज मंडल की जो सहचरी हैं, वो सहचरियां ऐसे रसिक अनन्य का सुजस अपनी निकुंजों में भी बखान करती हैं, जिन्होंने मैण को मिटा के और कोमल प्रेम भक्तिपथ प्रेम रसिक अनन्य भाव स्वीकार किया है, उसकी सराहना सहचरी मंडल में भी होती है। बोलो बिहारी जो महाराज। अन्य जो है अगर रसिक अनन्य भाव नहीं है तो उस सभा में उनकी प्रशंसा कभी नहीं होती है। चाहे भेष बना लो और चाहे जो भी कर लो। श्री स्वामी भगवत ऋषिदेव जी महाराज कहते हैं, भेषधारी हरि के उर साले। महाराज बोले कि जो भेषधारी हैं वो हरि के उर में छेद करें हैं। साल माने दर्द, हरि के उर में दर्द है जाए, ऐसे भेषधारी ने देख के भेष लिया और भेष लेके भेष का आवेश नहीं है तो काय को भेष? आवेश होना चाहिए, इष्ट के प्रति अनुराग होना चाहिए। तो भेषधारी हरि के उर साले, तो कैसे भेषधारी साले हैं जी हरि के हृदय में? लोभी दम्भी कपटी नट से सिसनोदर को पालें, ऐसे भेषधारी। गुरु भयो घर घर में डोले, नाम धनी को बेचे, परमारथ सपने नहीं जाने, पैसा नहीं को खेचे। कबहू के वक्ता हुए बन बैठे, कथा भागवत गावे, अर्थ अनर्थ कछु नहीं जाने, पैसन ही को धावे।
ऐसे करके भगवत सिद्धि जी महाराज ने कहा है। तो सांच बिना हरि हाथ न आमे, सब रहनी है ढीली, नाचे गावे चित्र बनावे बात करे चटकी। सांचो भाव इष्ट के प्रति है, किसी भी उपासना का उपासक है, किसी भी संप्रदाय का उपासक है, इष्ट के चरणों में अनन्य अनुराग है, सांचो भाव है, उनको वस्तु निश्चित एक से एक प्रतिशत प्राप्त होगी, क्योंकि मनुष्य जन्म दिया ही इसलिए है। अगर ऐसा भाव नहीं है तो भेष बनाने के बाद भी वस्तु हस्तामल नहीं होती। इसलिए सांचा भाव। बोलो स्वामी जी महाराज।